हेलो दोस्तों, आपके अपने channel Ajay tailors online tailoring classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम सीखेंगे वेस्ट कोट की कटिंग। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण बात, जिन माताओं बहनों को या जिन भाई लोगों को लेडीज़ काम सीखना है बेसिक से एकदम, तो वो मेरे नए चैनल लेडीज़ फैशन को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो।
लेंथ साढ़े पच्चीस है, चेस्ट चालीस, वेस्ट छत्तीस, हिप उनतालीस। लूजिंग तीन इंच की रहेगी। लूजिंग देने के बाद ये तैयारी का नाप है तिरतालीस, forty three, thirty nine, forty two. तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ किनारे से मिलाएंगे स्केल को और यहाँ पे हम ये सीधा निशान लगाएंगे। ये हो गया। और यहाँ सामने से लब लब से जो है किनारे से डेढ़ इंच पे हम निशान लगाएंगे, क्योंकि इसकी किनारी चौड़ी होती है। तो डेढ़ इंच पे हम यहाँ निशान लगा देंगे। ये हो गया दोस्तों, डेढ़ इंच पे हमने निशान लगाया है। ये यहाँ किनारे से आधा पौना इंची छोड़ करके निशान लगाया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले ये लंबाई का निशान लगाएंगे। लंबाई साढ़े पच्चीस है तो एक इंची प्लस करके साढ़े छब्बीस पे निशान लगा देंगे यहाँ पे। और दोस्तों आर्मोल जो उतारा जाता है चौथाई में आधा इंची प्लस करके, चालीस है तो चौथाई का दस इंची हो गया, दस और आधा इंची प्लस किया तो ये साढ़े दस इंच पे निशान लगाना है। और कमर का निशान जो है हम साढ़े सोलह इंच पे लगाएंगे। और दोस्तों इस निशान को ऐसे स्केल मिला करके यहाँ से और ये सीधा कर लेना निशान। ये लंबाई का निशान हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे हम टीक का निशान लगाएंगे, जो बैक बैक की टीक होती है तो हम ये सामने पे लगाएंगे टीक का निशान। तो हमारा चालीस है तो ये चालीस पे हम निशान लगा देंगे। बीस आ रहा है हमारा ये स्केल में, तो हम ये टीक का निशान यहाँ लगा दिया हमने ये। और उसके बाद एक इंची प्लस करके निशान यहाँ से हम लगाएंगे आगे। तो दोस्तों सबसे पहले सामना काटा जाता है वेस्ट कोट का, और सामने में हमने यहाँ से टीक का निशान जो बताया है आपको, ये बैक की टीक का निशान लगाने के बाद में एक इंची प्लस करके आगे निशान लगाना है। और दोस्तों यहाँ से हम साढ़े दस इंच है ये हमारा आर्मोल, और ये हम दो इंची सामना डाउन होगा और सवा इंची वेस्ट कोट की बैक बैक जो डाउन होगी सवा इंची और सामना दो इंची डाउन होता है वेस्ट कोट में। तो दोस्तों ये हमने निशान लगा दिया है, ये दो इंची हमने जो डाउन का निशान लगाया था। और यहाँ से आठवां हिस्सा ये रखेंगे, यहाँ से कंधे का निशान ये हमारा आठवां हिस्सा होता है, ये आठ पंजे चालीस, ये हमने आठवां हिस्सा भी लगा दिया। यहाँ पे बीस आ रहा है स्केल के हिसाब से, स्केल में दे रखा है हिसाब। और यहाँ पे हम ये तीन सूत मार्जिन का निशान लगा देंगे, तीन सूत मार्जिन रखेंगे। और दोस्तों ये सेफ पट्टी यहाँ से हम ऐसे मिलाएंगे, यहाँ पे मिला के और यहाँ मिला के निशान लगा देंगे इस तरह से ऐसे। और दोस्तों साढ़े ग्यारह इंच पे हम ये बी का निशान लगाएंगे, यहाँ से नापेंगे साढ़े ग्यारह, तो ग्यारह इंची हमारा ये बी तैयार रह जाएगा। आधा इंची यहाँ ऊपर दबने के बाद में ग्यारह इंची रह जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से निशान लगाना है, बी, बी का जो निशान लगेगा ऐसे। और दोस्तों हमें तिरतालीस इंची तैयार रखना है, चालीस चेस्ट चालीस है, लूजिंग तीन इंच की रहेगी, तिरतालीस इंच हो गया। अब तिरतालीस में हमने तीन सूत का मार्जिन और लेना है, तो ये हमारा तीन सूत का मार्जिन ले लिया हमने, ये हो गया हमारा तिरतालीस इंच, पौने ग्यारह, तीन सूत का मार्जिन हो गया। ऐसे ही हमने छत्तीस पे वेस्ट छत्तीस है तो यहाँ पे चौथाई हिस्सा हो गया नौ, और उनतालीस हमको तैयार रखना है, छत्तीस तीन उनतालीस, तो उनतालीस का चौथा हो गया पौने दस, पौने दस पे यहाँ निशान लगा दिया हमने और ये तीन सूत का मार्जिन का निशान हो गया। और हिप हमारा साढ़े उनतालीस इंची है, हिप उनतालीस है, तीन इंची लूज प्लस करके लूजिंग का तीन इंची लूजिंग रहेगी, उनतालीस और तीन बयालीस, बयालीस पे हमने ये निशान लगाया और यहाँ तीन सूत का मार्जिन का निशान लेना है। अब दोस्तों ये हम से पट्टी रख के इस तरह से निशान लगाएंगे। यहाँ पे हम ये चेस्ट से मिला देंगे कमर के निशान को। और दोस्तों यहाँ से हम ये ढाई इंची बैक जो कम किया जाता है, ढाई इंची बैक कम होती है, बैक की लंबाई सामने से ढाई इंची कम होती है। ये निशान लगा लिया हमने बैक का। और दोस्तों यहाँ पे हम ये पौना इंची जो हमारा तलपट का निशान जाएगा, बटन का निशान होता है, वो लगा देंगे। और साढ़े चार इंची हमारा बी रहेगा, ये जो नीचे बी बनेगा सवा दो पे लगा दिया हमने। और ये चार इंच पे हम ऊपर निशान लगाएंगे।
और यहाँ पे ये आ जाएगा काज, पहला काज ये। और यहाँ से भी हमें ये आधा इंची नीचे उतार के निशान लगाना है काज का, ये हो गया। और इसको हम नाप लेंगे, यहाँ कितना आ रहा है हमारा, ग्यारह आ रहा है, ग्यारह का आधा साढ़े पाँच, साढ़े पाँच का आधा पौने तीन, ये हो गया। इस तरह से ये हमारे पांच बटन की बेस कोट हो गई, पांच बटन की वेस्ट कोट हो गई दोस्तों ये। और ये हमने बी का निशान इस तरह से लगाना है और ये सेप पट्टी यहाँ से मिलाना है। यहाँ पे जो नीचे कर्व होता है ये इस तरह से बढ़ाया जाता है। और दोस्तों यहाँ पे हमें चौथाई दस चौक चालीस, दस चौक चालीस है तो हमने इसमें ढाई इंची हमें कम कर लेना है, ढाई इंची कम कर लेना है। और ये सेप पट्टी यहाँ से मिलाना है यहाँ पे, और इस तरह ये राउंड का निशान लगाना है आर्मोल पे। यहाँ पे ढाई इंची कम किया जाता है, चौथाई में ढाई इंची कम, माइनस ढाई इंची माइनस कर लिया हमने चौथाई से। और दोस्तों ये पॉकेट का निशान लगाना है यहाँ पे, पॉकेट का निशान आठ इंच पे साढ़े सात पे लगा लीजिए। लंबाई के हिसाब से ऊपर नीचे होता रहता है, एक दो सूत, दो सूत आधा इंच का कोई फ़र्क नहीं होता, इस हिसाब से लगा लिया जाता है ऐसे। और यहाँ से हम पौने दो इंच पे लगाएंगे साइड से, साढ़े पाँच इंच का पॉकेट का मुँह रहेगा। और दोस्तों यहाँ से हम ऊपर वॉलेट का निशान लगाना है, वॉलेट जैसे लगाना है तो यहाँ से इसी निशान से पौना इंची अंदर करके निशान लगा लीजिए ये। और ये चार इंच का यहाँ पॉकेट का मुँह कर लीजिए। इसको और भी अंदर कर सकते हैं यहाँ से, ऐसे कोई अपने हिसाब से जैसा आगे पीछे करना हो कर सकते हैं आप ये। तो ये हो गया दोस्तों, यहाँ पे हमारा पॉकेट, ये पॉकेट इतनी साढ़े पाँच इंच का मुँह तैयार रहेगा पॉकेट का। तो दोस्तों इस तरह से बेस कोट के इस तरह से काटा जाता है। पहले सामना कटता है और बैक बाद में काटी जाती है। तो हमने आपको जैसे बताया यहाँ पे ये टीक का निशान हमने बैक में पहले लगाया, यहाँ बैक का निशान यहाँ पे हमने लगा लिया टीक का, और यहाँ से इसी टीक के निशान से एक इंची प्लस करके हमने यहाँ पे सामने के कंधे का निशान लगाया जो। अब दोस्तों इसको हम काटेंगे यहाँ से, तो हमने काटना है इस तरह से इसको यहाँ पे कोई मार्जिन नहीं रहेगा इसमें। यहाँ पे लव में तीन सूत का मार्जिन रखना आगे, तीन सूत का मार्जिन ये रहेगा यहाँ पर ऐसे। और दोस्तों ये वेस्ट कोट चालीस साइज़ की है, ये बनाएंगे तो हम आपको डम्मी पर डालकर दिखाएंगे इसको। ये वेस्ट कोट बिल्कुल ऐसे चिपकी रहेगी डम्मी में और सामना जो है बिल्कुल सामने ऐसे पड़ा रहेगा, ना आगे भागेगा ना पीछे भागेगा। तो दोस्तों जैसे कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों हमारे वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। आखिर तक देखने के लिए आपको तभी समझ में आएगा। तो दोस्तों ये सामना हमने काट दिया है, अब इसके बाद हम बैक काटेंगे।
दोस्तों सबसे पहले यहाँ से एक इंच पे निशान लगाना है ये किनारे से मिला के, यहाँ से इस तरह से सीधा निशान लगा लेना है। यहाँ ऊपर से डेढ़ इंच कपड़ा छोड़ करके निशान लगाना है आपको। अब दोस्तों यहाँ पे हमने आर्मोल का निशान लगाना है, जैसे कि आर्मोल हमने चौथाई से आधा इंच प्लस करके उतारना है साढ़े दस इंच पे, और कमर का निशान साढ़े सोलह इंच पे लगाया हमने। अब साढ़े दस का आधा हम ये सवा पाँच पे निशान लगाएंगे। इस तरह से निशान उठा लेना है हमें ऐसे। और दोस्तों सामना रखेंगे यहाँ पे हम इस तरह से निशान मिला करके। ये हमने लंबाई का निशान लगा देना है बैक का, जो हमने ढाई इंची नीचे उतार के निशान लगाया था। ढाई इंची बैक कम रहेगी वो, सामने से ढाई इंची बैक कम होती है, वो निशान हमने यहाँ लगाना नीचे।
और ये स्केल के बराबर मार्जिन रखना है नीचे। और दोस्तों यहाँ से पौना इंची हमें बैक सेंट कमर की शेप देना है बैक में। सेंटर बैक की जो होती है शेप दी जाती है वो पौना इंच में इस तरह से मिला देना निशान। और ये निशान यहाँ पे मिलाना है, स्केल को सीधा रखना है बिल्कुल ये ऐसे। सेप पट्टी कोई नहीं उठानी है, सेप पट्टी यहाँ हल्का सा जैसे सीधा कर लेना होता है निशान को ये इस हिसाब से बस। और दोस्तों ये हम टीक का निशान लगाएंगे, जैसे कि आपको बताते हैं स्केल के हिसाब से, जो स्केल की थ्योरी, स्केल थ्योरी के हिसाब से। ये हो गया हमारा चालीस बीस। अब ये हम पौना इंची बैक को ऊपर उठाएंगे, पौना इंची हमने ऊपर उठाया है बैक को। और दोस्तों अब ये यहाँ से हम ये सामना रखेंगे, कंधी, सामने की कंधी इस निशान से मिला करके इसको, और यहाँ हम ये बराबर से निशान लगा देंगे इसको। ये बराबर से निशान रहेगा, दोनों बराबर है, सामना और बैक दोनों बराबर रहेगा। अब दोस्तों हमें ये सवा इंची, जैसे हमने बताया था आपको, बैक सवा इंची डाउन होती है और सामना दो इंची डाउन होता है। सामना दो इंची और बैक सवा सवा इंची डाउन होता है। अब दोस्तों इस निशान को हम यहाँ सीधा कर लेंगे एल स्केल से, इस तरह मिला करके ऐसे हमको सीधा कर लेना है ये। अब दोस्तों ये जो हमने बैक का जो हाफ किया है, तो यहाँ पे हम इसको पौना इंची दो सेंटीमीटर अंदर को निशान लगाएंगे। यहाँ पे ये पौना इंची बैक कम किया जाता है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ से हम इसको कम करके ये निशान लगा देंगे, ये सेप पट्टी बैठाएंगे यहाँ से और ये निशान उठा लेंगे हम। और दोस्तों हमने सामने में जो सेप पट्टी बैठाया था तो इस तरह से बैठाया था, इधर से ऐसे मिला करके यहाँ से। और अब हम जो बैक में बैठाएंगे सेप पट्टी, तो ये ऐसे पलट करके यहाँ इस तरह से बैठाएंगे, ऐसे बैक में इस तरह और सामने में इस तरह से बैठाना है। अब दोस्तों बैक हमको तैयार रखना है यहाँ से तिरतालीस, चालीस तीन तिरतालीस, तिरतालीस का चौथा हिस्सा हो गया पौने ग्यारह, ये पौने ग्यारह और ये तीन सूत मार्जिन हो गया। और उनतालीस का चौथा हो गया पौने दस और ये तीन सूत का मार्जिन हो गया।
और ये बयालीस का हो गया, जैसे कि उनतालीस हिप है तो उनतालीस और तीन बयालीस हो गया, बयालीस का चौथा हो गया दस, साढ़े दस इंची, साढ़े दस इंच यहाँ हमने निशान लगाया और ये तीन सूत का हमने मार्जिन का निशान ले लिया यहाँ पे। तो लो दोस्तों वेस्ट कोट में तीन इंच की लूजिंग दी जाती है, बहुत ज़्यादा ढाई इंच की भी लूजिंग होती है, वो कस्टमर के ऊपर है कितना लूज देना है उसको, उसके हिसाब से। वैसे तीन इंच की लूजिंग से ज़्यादा नहीं दिया जाता है। और इसको यहाँ से हमने ये राउंड का शेप लगाना है, ऐसे मार्का, राउंड मार्का हमने यहीं से जैसे ये हमने मिलाया था, ये ये हो गया। अब यही हमारा ये क्रॉस बैक कम हो गई और यहाँ पे ये तीरा हो गया। तीरा का कोई नाप नहीं है, तीरे का नाप नहीं होता है, इसको तीरे नाप के हिसाब से रखेंगे तीरा तो बहुत बड़ा हो जाता है तीरा। तो ये छठे हिस्से से ही रखा जाता है, आठवें हिस्से से आठवां हिस्सा रखा जाता है। तो दोस्तों ये मार्का हो गया हमारा। अब हम यहाँ पे हम पौना इंच का मार्जिन रख लेंगे साइड में। मार्जिन अपने ऊपर है, चाहे पौना इंच का रखें, एक इंच का रखें, सवा इंच का, आप जितना रखना चाहें उतना रख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हम हमने बताया था आपको, ये चौथाई से हमने रखना है यहाँ पे तीन इंच लूजिंग देने के बाद में हमने चालीस इंच चेस्ट है तो तीन इंच लूजिंग कर देने पे तैंतालीस इंची हो गया और छत्तीस वेस्ट है तो तीन इंच लूजिंग दे करके उनतालीस इंची तैयार हो गया। और उनतालीस हिप है तो उनतालीस हिप को तीन इंच लूजिंग दे के बयालीस इंची हो गया। तो इसी हिसाब से जैसे कि हमने आपको बताया इसमें चौथा ये पौने ग्यारह हो गया, तैंतालीस का पौने ग्यारह हो गया और तीन सूत का हमने मार्जिन ले लिया। और जैसे कि हमने बताया था आपको छत्तीस और तीन उनतालीस, उनतालीस का चौथा हो गया पौने दस इंची और ये तीन सूत का हमने मार्जिन लेना है यहाँ पे। और जैसे हमने उनतालीस हिप बताया था, उनतालीस हिप है तीन इंच लूजिंग दे करके बयालीस इंची हो गया तो साढ़े दस इंची हमने निशान लगाया और तीन सूत का यहाँ पे हमने मार्जिन ले लिया। तो दोस्तों यही इसी हिसाब से काटना होता है। और अब हम बैक काटते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको अगर पसंद आया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यहाँ पे मार्जिन कोई नहीं होता है, सिर्फ बराबर से काटना होता है, मार्के पे ही साइड में मार्जिन रखना होता है। ये पौना इंच का मार्जिन हमने रख दिया साइड में।
तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जो वीडियो देखते हैं तो आप पूरा देखिए, तो आपको पूरा देखेंगे तभी समझ में आएगा हमारा। और सिंपल ऐसा हिसाब है, सादा हिसाब, सिंपल हिसाब है बिल्कुल, आपको कहीं दिक्कत आ, नहीं आएगी। ये दोस्तों हमने आपको बताया था कि हम यहाँ पे बराबर ही रहेगा कंधी बैक की और ये टीक की कंधी, बैक की और सामने की कंधी बराबर रहेगी यहाँ की टीक से। जो हमने ये राउंड टीक लगाया है, टीक का निशान लगाया है, तो यहाँ से बराबर ही होता है। इसमें नम देने का कोई वो नहीं होता, नम नहीं दी जाती कंधी में, बराबर होता है। तो दोस्तों ये हमारा waist coat cutting हो गया है। तो दोस्तों अब अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।